नमस्कार, मैं राणा यशवंत आपका स्वागत करता हूं। आज सुप्रीम कोर्ट ने अयोध्या विवाद को सुलझाने के लिए तीन मध्यस्थ तय कर दिए हैं, जस्टिस खलीफुल्ला, श्री श्री रविशंकर और श्रीराम पंचू, जो जाने माने वकील हैं, mediation के मास्टर माने जाते हैं। तय ये हुआ है कि बातचीत फैजाबाद में अयोध्या के दायरे में होगी और इसके अध्यक्ष जस्टिस खलीफुल्ला होंगे। इन तीनों लोगों को ज़िम्मा ये दिया गया है कि जितने भी पक्ष अयोध्या मामले से जुड़े हुए हैं उन सबको साथ बिठा करके उनकी राय लेकर के समाधान निकाला जाए, एक रास्ता अयोध्या विवाद का निकाल लिया जाए। आज मैं इस बात पर चर्चा करना चाहता हूं कि क्या यह संभव है। सुप्रीम कोर्ट लगातार इसकी सुनवाई कर सकता था। सुनवाई करने के बाद जो साक्ष्य सबूत रहे हैं दोनों पक्षों की तरफ से सुप्रीम कोर्ट के सामने, उसके आधार पर एक फैसला आ सकता था और देश में यह फैसला मान्य होता। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अदालती रास्ता अख्तियार नहीं किया, बल्कि वो समझौते का रास्ता अख्तियार किया। और मैं बार-बार कहता हूँ, जब आप समझौते के लिए बैठते हैं तो थोड़ा बहुत आप कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं, थोड़ा बहुत सामने वाला कॉम्प्रोमाइज़ करता है, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़ा या ज़्यादा आपको समझौता करना पड़ता है, तभी इस तरह के मामलों में सहमति तैयार होती है। अब सवाल ये है कि क्या ये सारे पक्ष थोड़ा या ज़्यादा समझौता करने के मूड में रहे हैं या हैं? शायद नहीं हैं। खास करके राम जन्मभूमि न्यास, रामलला विराजमान, हिंदू महासभा या पीछे से एक बड़ी भूमिका निभाने वाली वीएचपी, इन सभी की राय यही रही है कि सुप्रीम कोर्ट राम मंदिर बनाने के लिए उस ज़मीन पर आदेश दे दे और वहाँ एक भव्य मंदिर बने। मस्जिद की किसी भी तरह की अवधारणा, फैसला या सहमति उन्हें मंजूर नहीं है। यानी कि बातचीत ऐसे में जब कभी भी होगी तो उन सभी पक्षों की जो राय होगी या उनका दबाव होगा वो इस बात के लिए होगा कि उस पूरी ज़मीन पर आप मंदिर के लिए परमिशन दे दें, अनुमति दे दें, मंदिर बने। दूसरी तरफ निर्मोही अखाड़ा और सुन्नी वक्फ बोर्ड हैं जो यह चाहते हैं कि बातचीत के ज़रिए रास्ता निकल जाए। निर्मोही अखाड़ा जो बाकी हिंदू पक्ष हैं उनसे थोड़ा अलग चल रहा है फिलहाल। और मैं आपको याद दिला दूं कि निर्मोही अखाड़ा ही ऐसा पक्ष है जिसने इस पूरे मामले को ज़मीन का विवाद बना दिया था। उन्नीस सौ उनसठ में इसी निर्मोही अखाड़ा की तरफ से एक पिटीशन दाखिल की गई थी कि यह पूरी ज़मीन अखाड़े की है, इसलिए इसको लौटाया जाए। ना तो वो राम जन्मभूमि की है और ना ही वो सुन्नी वक्फ बोर्ड की है, बल्कि निर्मोही अखाड़े की है। तभी से यह विवाद ज़मीन के विवाद में तब्दील हो गया। सुप्रीम कोर्ट ने अब जाकर के यह माना है कि नहीं, विवाद ज़मीन का ज़रूर है, लेकिन इसका सीधा रिश्ता देश के लोगों की भावनाओं से जुड़ा हुआ है। दो समुदायों के बीच यह मामला है और दोनों समुदायों के जज्बात इससे जुड़े हुए हैं, इसलिए इस मामले को राष्ट्रीय संदर्भ में देखा जाना चाहिए, दो बड़े समुदायों के बीच के विवाद के तौर पर देखा जाना चाहिए और ऐसे में बेहतर यही है कि मिल बैठ करके कोई हल निकाला जाए। अब जो स्थितियां हैं, जिन पक्षों को मैंने आपके सामने रखा है, मान लीजिए कि नृत्य गोपाल दास या रामविलास वेदांती जैसे लोग जो राम जन्मभूमि न्यास से जुड़े रहे हैं, जो लगातार यह कहते रहे हैं कि इस ज़मीन पर सिर्फ और सिर्फ रामलला का मंदिर बनेगा, भव्य राम मंदिर बनेगा, वो किसी तरह के समझौते के लिए कभी तैयार नहीं हैं। क्या इस मध्यस्थ की भूमिका को वो स्वीकार करेंगे या फिर इनके कहे के मुताबिक वो अपनी रजामंदी दे पाएंगे? क्योंकि ऐसे लोगों की सहमति, ऐसे लोगों की राय बहुत महत्वपूर्ण है। इसमें सरकार भले ही उत्तर प्रदेश की और केंद्र की एक दर्शक की भूमिका में है, इस मामले को सुलझाने में जो सहयोग हो सकता है उसकी भूमिका में है, लेकिन देश में जो राजनीति होती है उसको भी समझना बहुत ज़रूरी है। इस लिहाज से आप देखेंगे तो सरकार की भी अपनी राय, खास करके बीजेपी की अपनी राय राजनीति के लिहाज से बहुत मायने रखती है। अगर मिल बैठ करके सुलझाने का ही मामला होता तो चंद्रशेखर जब प्रधानमंत्री थे, कहा यह जाता है कि चंद्रशेखर ने अयोध्या विवाद को सभी पक्षों को बिठाकर सुलझाने का एक रास्ता निकाल लिया था और वो बहुत करीब पहुंच गए थे इसे निपटाने की, और यह बात राजीव गांधी तक पहुंच गई थी। उन्हीं की कांग्रेस के समर्थन से चंद्रशेखर की सरकार चल रही थी, इसलिए कांग्रेस ने अपना समर्थन वापस ले लिया और चंद्रशेखर की सरकार गिर गई थी। मोटे तौर पर अंदर खाने की बात यही है जो कही सुनी जाती है। उस समय भी कोई रास्ता निकल सकता था, नहीं निकला क्योंकि एक बड़ा दल नहीं चाहता था। आज भी सुप्रीम कोर्ट की यह कोशिश है या मंशा है कि कोई रास्ता मिल बैठ करके निकल जाए, पंचायत से निकल जाए, सभी पक्षों की आपसी सहमति से निकल जाए। यह दूर की कौड़ी ज़रूर है, लेकिन इसमें जो राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं हैं, जो राजनीति के फ़ायदे हैं, उनकी भी एक अपनी भूमिका है और बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है। उस लिहाज से क्या ऐसा प्रयास संभव हो पाएगा, सफल हो पाएगा, यह अपने आप में बड़ा सवाल है। लेकिन मोटी बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट जिस रास्ते पर है वो कानून का रास्ता नहीं है, सहमति का रास्ता है। और इतने बड़े मसले पर, इतने बड़े विवाद पर कानून की जगह सहमति के ज़रिए कोई हल निकाल लिया जाए, ऐसा सोच पाना थोड़ा सा मुश्किल सा लग रहा है। फिर भी किसी भी वक्त इतिहास कहता है कि किसी भी मोड़ पर कुछ भी संभव हो सकता है। संभावनाएं हमेशा बनी रहती हैं। आने वाला वक्त संभावनाओं से भरा होता है, इसीलिए कभी-कभार अप्रत्याशित नतीजे भी हमारे आपके सामने आते रहते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने जो सोचा है अप्रत्याशित ही सोचा है, लेकिन संभव है नतीजा प्रत्याशित हो जाए। फिलहाल समय हो चला है अब आपसे विदा लेने का, लेकिन एक छोटी सी गुजारिश ये है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन लें। नमस्कार।